har har mahadev. देवों का देव महादेव जी के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता गौरी पार्वती के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गणपति ललनवा के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब देवी देवताओं के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब गुरु भाई बहना के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गुरु भाई बहना, मैं एक कथा सुनाने जा रही हूँ, इस कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। har har mahadev, घर घर महादेव। गुरु भाई बहना, एक नगर में एक बुढ़िया थी और उसके पांच बेटे और पांच बहू थी। बुढ़िया जो थी बेचारी जब छोटी थी, उनका नाम सुषमा था। सुषमा दीदी जब छोटी थी भगवान के शिष्या बन गई थी, भगवान के भक्ति भजन में रहती थी। जब छोटी थी तो पूजा पाठ करने जाती थी तो उसके माता कहती थी कि बेटी पूजा पाठ मत करो, पूजा पाठ मत करो, क्यों तू पूजा पाठ करती हो और पूजा पाठ में उलझी हो। तो सुषमा कहती थी कि नहीं माँ, जब तक हम पूजा पाठ नहीं करते हैं मुझे भूख नहीं लगता, मुझे प्यास नहीं लगता है, मुझे मन नहीं लगता पढ़ाई लिखाई में, इसलिए पूजा पाठ हम करेंगे। सुषमा दीदी के माता पिता जो थे बिल्कुल नास्तिक थे, कोई पूजा पाठ कोई धर्म नहीं जानते थे, नहीं करते थे, कोई देवी देवता नहीं मानते थे और वो चाहते थे कि मेरा भी सुषमा बेटी बिल्कुल मेरे जैसी हो। लेकिन सुषमा बहन बिल्कुल अपने माता पिता से अलग थे। जब धीरे धीरे सुषमा दीदी बड़ी हो गई तो एक दिन सुषमा के पिता बाजार जा रहे थे तो सुषमा कहती है कि पिताजी आप बाजार जा रहे हैं, शंकर भगवान का तिलक चढ़ाना है, माघ श्री पंचमी आ गया है, शंकर भगवान का तिलक चढ़ाना है, मेरे लिए लेते आइएगा सारी सामान पूजा का, हम मंदिर जाएंगे और भगवान का पूजा करेंगे। ऐसा बात सुनकर सुषमा का पिता बोले कि बेटी अवश्य लेकर आएंगे, चिंता मत करो, तेरे लिए भांग धतूरा रोड़ी सिंदूर नारियल सब कुछ लेकर आएंगे, मेवा मिष्टंग जो कहेगी वो लेकर आएंगे, इंतजार करना, कल है ना, भगवान का तिलक का दिन। सुषमा बोली, हाँ पिताजी। सुषमा मस्त मगन थी, अपने में खुश थी। अपने सखी सहेली से कहती है कि भगवान के हम तिलक चढ़ाने जाएंगे, आज मंदिर में खूब नाचेंगे, आज मंदिर में पूरी रात जागरण करेंगे, आज भगवान को हम रंग लगाएंगे, अबीर लगाएंगे। बहुत खुश है। शाम का समय हुआ, अपने उसके पिताजी बाजार से आ गए। सुषमा पूछी, पिताजी क्या आप मेरे लिए सामान ले आए हैं? उसके पिता बोले कि हाँ बेटी, तुम्हारे लिए सारी सामान ले आए हैं। सुषमा सोची कि चलो मेरे पिताजी ले आए हैं, लेकिन पिताजी क्या लाए थे? बाजार में एक तमाशा दिखा रहे थे, सफेरा अपने सांप को नाच नचा रहे थे। और सुषमा के पिता उसके पास गए और कहने लगे कि ए तमाशे वाली भैया, इतने सांप से क्या तू खेल रहे हो और लोगों का दिखा रहे, सर्प काटता नहीं है? तमाशे वाले भैया बोले कि महाराज जी, ये तो बड़े विषैले नाग है, कैसे नहीं काटेगा? ये तो काट लेगा जो लोग उठ के पानी नहीं पी सकेगा, तुरंत मर ही जाएगा। जब ऐसा बात सुषमा के पिता सुने तो कहते हैं कि एक थैली में मुझे इस पिटारी को बंद करके दे दो। बोले कि ऐसा तो हाँ ठीक है, इसको हम कितना पैसा दे दें? कहता है मालिक मैं इससे तो रोज कमाता हूं, कितना कोई पता नहीं, बड़ा सबसे प्यारा नाग है मेरा, इससे तो मैं 200-400 रुपया प्रतिदिन कमा लेता हूं। सुषमा के पिता बोले चलो ए नाग डास लेगा मेरा बेटी को और मेरा बेटी मर जाएगी, लाखों का तो बचत हो जाएगा। वो भक्ति भजन करती है, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, पूजा पाठ करती है, सुबह सुबह आरती करके मेरा नींद जगा तुड़ा देती है। जब हम सुबह उठते हैं तो उसका मन मुंह से हम जब सुनते हैं आरती तो मुझे पसंद नहीं, इसलिए मेरा बेटी ऐसा ना ही रहे तो ठीक है। मन ही मन सोचकर और उस नाग को 1000 रुपया देकर खरीद लिए। शाम का समय हुआ और जब शाम का समय हुआ तो सुषमा दीदी का, जो सुषमा बहन थी, छोटी बच्ची नादान थी, उसके पिता लेकर आ गए। सुषमा पूछी, बे पिताजी लाए? तो हाँ, सुबह में पूजा कर लेना। शाम में सुषमा अकेले कमरे में सोती थी। उसके घर में उसके पिता बड़े, उसके कमरे में बड़े प्रेम से गए और कहने लगे, अरे बेटा तुम्हारे घर में देखो हम थैली में रख दे रहे हैं, हम रख दे रहे हैं, तू आराम से सो जा, सुबह उठकर जाकर पूजा कर लेना। सुषमा जो थी, सुषमा बड़े प्रेम से सो गई गहरी नींद में। उसके पिताजी क्या किए, डंडे से निकालकर सर्प को छोड़ दिए। और जब सर्प को छोड़ दिए तो सर्प क्या एक सुंदर सा गेड़ुआ बन गया। सर्प जो था एक सुंदर सा गेड़ुआ बन गया। उसी थैली में पूजा का सारी सामग्री रखा हुआ है, उसी थैली में सारी सामग्री रखा हुआ है। जो सर्प का पेटारी था वो थाल बन गया, सोने का थाल बन गया। सर्प का पेटारी सोने का थाल बना और सर्प जो था सुंदर सा गेड़ुआ बन गया, फूलों का हार बन गया उसमें सुंदर सा, सारा सामान उसमें रखा गया थैली में। सवेरा हुआ, अब उसके पिता सोच रहे हैं कि मेरा सुषमा बेटी तो मर गई होगी। अपने पत्नी से कहते हैं कि अरे जल्दी जल्दी खाना बनाओ। पत्नी को नहीं जानने दिए थे, कोई माँ तो माँ होती है, माँ नहीं सोच सकती कभी कि मेरा औलाद का कुछ हो, मेरा संतान का एक उंगली में भी दर्द हो। लेकिन उसके पिता ने ऐसा सोचे, माँ नहीं जानती थी। माँ सोचती है कि चलो ठीक है, जल्दी से जाग जाएंगे, जल्दी से बना देंगे खाना। सुषमा का पिता बोले जल्दी से खाना आज बना दो, सुषमा उठेगी तो पूजा करने के लिए जाएगी, जब तक हम खाना खा लेंगे। सूरज उगने से पहले खाना बन गया सुषमा के घर में। सुषमा के पिता भोजन कर लिए। सुषमा जब जागी तो देखती है कि उसके पिताजी भोजन कर रहे हैं। सुषमा को पिता जब देखे अपने पुत्री को तो बड़े भौचक्के रह गए। अरे इसके रूम में, कमरे में तो हम एक सर्प छोड़े थे, आखिर सर्प कहाँ गया? वो जल्दी जल्दी उठी, स्नान की पूजा का सामान देखकर, सोने का थाल देखकर बड़ी प्रसन्न हो गई और अपने पिता को गाल चूमने गई। पिताजी आप तो हम जितना नहीं कहे उतना भी आप सामान लाकर दे दिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद पिताजी।
दिल से मैं आपको शुक्रिया अदा करता हूँ, शुक्रिया अदा कर रही हूँ पिताजी, आप मेरे लिए बहुत सा पूजा के सामान लाए, लड्डू, पेड़ा, मेवा, मिष्टंग सब कुछ लाए, भांग धतूरा, गेड़ुआ बड़ा सुंदर है, सोने का थाल भी बड़ा सुंदर है, जो हम लाने को नहीं लिए नहीं बोले थे, उसमें तो बहुत रुपया लगा होगा पिताजी। गुस्से में आग बबूले हो रहे हैं, अंदर ही अंदर मुस्का रहे हैं। अरे कोई बात नहीं, पहले स्नान करके पूजा कर लो जाके। सुषमा जब घर से निकली सारी सामान लेकर पूजा करने को लिए, तो उसके पिता सोच रहे हैं कि अरे इसके लिए तो कुछ लाए ही नहीं थे, लेकिन फिर भी ये कहां से सब लाई, कहां से सब लाई। दीदी धीरे धीरे वो चल गई मंदिर, मंदिर से पूजा पाठ करके आ गई। उसके पिता सोचते हैं कि इसको मारने को लिए इतना कोशिश किए, लेकिन फिर भी ये नहीं मरी। इतना बड़ा सर्प हम लाकर इसके कमरे में छोड़ दिए, लेकिन सर्प कहां चला गया। वो तो सफेरा बोला था कि बड़ा विषैला है, लेकिन इसके घर से सामान कहां से आया। सोने का थाल निकल निकली और सर्प का पेटारी भी नहीं पता है। कुछ तो बात है, कोई बात नहीं, लगता है किसी से ये बात करती है, किसी से मंगवा ली है, शायद इसकी माता ने ला कर दी होगी। मन ही मन सुषमा के पिता सोच रहे हैं। अब धीरे धीरे समय बीतने लगा। कुछ दिन के बाद महाशिवरात्रि का दिन आ गया। जब महाशिवरात्रि का दिन आ गया तो सुषमा कहती है कि पिताजी महाशिवरात्रि का दिन आ गया है, कल का दिन हम उपवास रहेंगे, एक अन्न जल हम भोजन नहीं करेंगे और शंकर भगवान का हम पूजा करने जाएंगे, बुढ़वा महादेव, और शंकर भगवान का हम पूरी रात जागरण करेंगे। पिताजी बहुत सारे लोग रहेंगे, क्या आप भी चलेंगे? सुषमा के पिता तो बड़े नाराज हो गए, बड़े नाराज हो गए कि अरे ये ऐसा कर रही है, अच्छा कोई बात नहीं, ठीक है बेटी, तुम्हारे लिए पूजा का सारी सामग्री ले आएंगे, सारी सामान ले आएंगे, चिंता मत करो। जब शिवरात्रि का दिन आया, सुबह सुबह उसके पिता बाजार गए और बाजार में सोचने लगे कि अब क्या करें।
कुछ तो करना पड़ेगा। हलवाई के पास गए और मिठाई में जहर मिलवा के और मिठाई जो था बनवा दिए। और हलवाई को भी नहीं पता था कि इसमें क्या ये दिए हैं, कहते हैं कि इसे मिलाकर बना दो। हलवाई इनकार किया तो बोले कि भाई जितना बनाओगे सारी खरीद लेंगे। हलवाई बना के दे दिया। जहर वाला मिठाई लाकर सुषमा के पिता अपने पुत्री को लाकर दे दिए और कहने लगे कि पुत्री बेटी जब व्रत खोलना तो ये मिठाई से खोलना। लोग बोल रहे थे कि ये मीठा जो भोजन है व्रत खोलने खोलते हैं तो सारा दिन शुभ जाता है, शिवरात्रि का व्रत उसका अच्छा से पूरा होता है। सुषमा सोचती है कि ये भगवान को क्यों ना लड्डू चढ़ा दूं, ये भगवान को क्यों ना मिठाई भोग लगा दूं। सुषमा जो थी पूरा मिठाई महादेव के मंदिर लेकर चल गई और महादेव के मंदिर लेकर चल गई तो दीदी पूरी रात महादेव के मंदिर में जागरण की, महाशिवरात्रि के दिन पूरी रात जागरण की और जागरण करके सवेरा हुआ दीदी तो जंगल में मंदिर पड़ता था। सवेरा हुआ और वो मिठाई लाना ही भूल गई, मिठाई लाना भूल गई। घर आई, जब घर आई तो अपने माता से बोली, माता जी लोग बोले हैं कि दही और चूड़ा से व्रत तोड़ना चाहिए, इसलिए दही और चूड़ा मुझे दे दीजिए और गुड़, हम व्रत खोल लेंगे। उसके पिता कहने लगे, अरे तुम्हारे लिए तो हम कितना सुंदर मिठाई लाए थे। कहने लगी कि नहीं पिताजी, वो मिठाई तो मेरा मंदिर में भूल से रह गया। और जब दोबारा देखने गए तो एक भी लड्डू नहीं था, एक भी मिठाई वहां नहीं था। शंकर भगवान का महिमा अपरंपार। शंकर भगवान ने सारी मिठाइयां गायब कर दिए, अपने शिष्य भक्त को बचा लिए। धीरे धीरे इसका शिवरात्रि बहुत तरीके आजमाए, लेकिन उसका मृत्यु नहीं हुआ। जब सुषमा बड़ी हो गई तो सुषमा के पिता विवाह करने को लिए सोचे कि मैं क्यों ना इसके विवाह एक निर्धन घर में कर दूं, इसका ऐसा घर में विवाह करेंगे जिसमें इसका खाने और पहनने का तरस हो जाए। और वैसा वर ढूंढने लगे। सुषमा के पिता बिल्कुल गरीब और निर्धन वर ढूंढने लगे।
गरीब और निर्धन वर ढूंढने लगे। ढूंढते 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 एक बिल्कुल एक बुढ़िया थी, उसका एक ही बेटा था और बेचारी बुढ़िया का एक झोपड़ी था। बुढ़िया बेसहारा थी, उसका पति नहीं थे, बेटा जो था वो बिल्कुल गरीब थी बुढ़िया, तो बेटा भी गरीब था। उसी के पास सुषमा के पिता गए और जाकर बुढ़िया से बोले, बहन जी आपका बेटा है, आप क्या अपने बेटा से मेरा बेटी का ब्याह करेंगे? बुढ़िया बोली, बाबू आप तो कहाँ ठहरे अमीर घराने की, और मैं तो एक गरीब घराने से हूं, भला मेरा बेटा से आप ब्याह कैसे कर सकते हैं? नहीं, आप मेरा बेटा से ब्याह नहीं करेंगे, आप तो झूठ मूठ ऐसी बात कर रहे हैं। बुढ़िया बोली, हाँ हाँ, आपका बेटा से हम अवश्य ब्याह करेंगे अपने पुत्री को। शादी पक्की हो गया। सुषमा भी जानती थी कि मेरे पिता मुझसे नाराज रहते हैं, शायद मेरे ऐसा घर ब्याह करेंगे जिसमें इसका खाने और पहनने का ठिकाना नहीं होगा। अब सुषमा का ब्याह हो गया और सुषमा ससुराल चल गई। जब सुषमा सुषमा ससुराल चल गई तो सुषमा जो थी पूजा पाठ नहीं छोड़ी थी। उस राज के एक राजा थे, उस राज का एक राजा थे और उस राजा का बेटा एक ही वो था। उसी रास्ते से अपने बेटा को सबको लेकर जा रहे थे। सुषमा उसमें मंदिर में पूजा करके और निकल रही थी। सुषमा जो थी पूजा करके निकल रही थी और सारी लोग रोते पीटते गरजते जा रहे थे। हाय रे हाय, राजा साहब का एक ही गो तो बेटा था। हाय रे हाय, राजा साहब कितने अच्छे परिवार हैं, कितने बढ़िया परिवार हैं, कितने नेक दिल का है। हाय रे, इनका एक बेटा था, मर गया। राजा साहब इतनी बड़ी सदमा नहीं सह पाएंगे। कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई राजा साहब का बेटा है, उनका अग्नि संस्कार बिना उनका रहे कैसे हो सकता है? नहीं हो सकता है। राजा साहब को बुलाओ। सबको रख कर और बैठ गए। सुषमा मंदिर से निकली, देख रही है कि रास्ते में बहुत सारे लोग जा रहे हैं, बहुत भीड़ लगा हुआ है और सब लोग रोते जा रहे हैं। कुछ व्यक्ति जो हैं अर्थी पर सब लेकर जा रहे हैं। ये देखकर चकित हो गई और कहती है कि भैया क्या बात है जो आप इतना रोते जा रहे हैं, क्या कारण है, क्या हुआ है? कुछ लोग बताए कि अरे क्या बताऊं, आपको दिख नहीं रहा है, यहाँ के जो राजा हैं उनका एक ही बेटा था, बड़े मनीता से हुआ था, और पता नहीं क्या हुआ, खेलते खेलते वो बच्चा इस दुनिया से चल बसा। इसीलिए हम जो हैं सब लोग रो रहे हैं, उनके वियोग में इस बच्चा को ले जा रहे हैं अग्नि संस्कार करने के लिए, राजा साहब के बेटा के लिए। देखिए राजा साहब ही पीछे से आ रहे हैं। वो जो बेचारी शिष्या बहना थी भगवान की आराधना करते हुए कहती है कि भैया थोड़ी देर तक यहीं रखने रहिए, जब राजा साहब आएंगे तो उनसे हम कुछ बात करेंगे। कुछ लोग कहती है कि अरे तू डायन रक्षिनी हो क्या, तुम्हें समझ में नहीं आता है, राजा साहब का बेटा मर गया है, राजा साहब से आखिर क्या बात करेगी तू? खाने का नहीं ठिकाना है, नहीं पहनने का, रहने का भी ठिकाना नहीं है, सर पे छत नहीं है, और कह रही हो कि राजा साहब से बात करेंगे। बात करने का हिम्मत भी होना चाहिए। बेचारी शिष्या बहना कहती है कि भैया हम हाथ जोड़ते हैं, गोड़ पड़ते हैं, हम आपको कोई जबरदस्ती नहीं कर रहे हैं। कुछ लोग उसमें बूढ़ा थे, कहने लगे कि अरे भाई भगवान की महिमा अपरंपार होता है, हो सके तो कुछ कर पाए। कुछ लोग इजाजत दिए कि बहन जी बिटिया ठीक है, राजा साहब के आने का इंतजार करेंगे। सबको वहीं पर रखे थे। राजा साहब जब आए तो राजा साहब से हाथ जोड़ के विनती करके कहती है कि हे राजा साहब, आपका पुत्र मरने का सबका वियोग है, सब दुखी हैं, पूरे नगर पंचायत सब दुखी हैं, लेकिन आपसे भी हम कुछ कहना चाहते हैं। राजा साहब अपनी दर्द भरी बात सुनाए, दर्द भरी बातें बोले कि बिटिया मेरा किस्मत में तो आग लग गया, तू कौन हो, क्या कहना चाहती हो? शिष्या बहना कहती है कि भैया राजा साहब मैं एक शिव पुजारन हूं, और शिव पुजारन हूं तो मैं सच्चे भक्ति भगवान के करती हूं। यदि आप आज्ञा दे तो क्या मैं इस बच्चे के हाथ लगाऊं? राजा साहब कहते हैं कि बेटी चाहे तुम्हें जो करना है वो करो, दीदी वो शिष्या बहना क्या की कि सबको अर्थी से नीचे रख दी। वहां पर सबसे पहले महादेव का चरण धोकर वो जल ले जाकर नीचे जमीन पर छिड़क दी, वहां पर बच्चा के सुला दी और बच्चा के सुला के और हाथ जोड़ के भगवान से आंचल फैला के और दया मांगने लगी और राजा से बोली कि हे महाराज, हे राजा साहब, भगवान से दया मांगना शुरू कर दीजिए, हो सकता है भगवान आपके झोली में खुशियां भर दे। दुखी राजा अपने चादर फैलाकर भगवान के और देखकर और भगवान से कहने लगे कि हे भगवान, सब लोग कहते थे लेकिन आ, हम विश्वास नहीं करते थे। हे भगवान, यदि सच्चे आप में शक्ति है तो मेरा पुत्र को जिला दीजिए, मुझ पर दया कर दीजिए भगवान, मेरा पुत्र को जीवित कर दीजिए। ये लड़की जो थी बहुत देर तक दया मांगते रह गई, भगवान से दया मांगते रही गई, भगवान का धोया हुआ चरण छिड़कते रह गई। बच्चा एक डेढ़ घंटा दो घंटा तक नहीं सुगबुगाया। लड़की जाके मंदिर में कहती है कि हे भगवान, यदि आप मेरा आज लाज रख लीजिएगा तो भगवान आपका पूजा सब करेगा, राजा से रंग, गरीब से अमीर, कोई भी आपका चरण छूना नहीं भूलेगा। हे भगवान, मेरा लाज रख दीजिए। गुरु भाई बहना, शाम हो गया, भूखे प्यासे सब लोग बैठे थे। कई लोग तो शिष्या बहना पे मारने को लिए उतावले हो गए, लेकिन राजा सबको डांट दिए और कहने लगे कोई कुछ नहीं बोलेगा। रात्रि बीत गया। जब रात्रि बीत गया तो सन्नाटा छा गया और सन्नाटा छा गया तो भगवान से कहती है कि हे भगवान, सुबह हम आए थे नौ दस बजे और इस वक्त हो गया, लेकिन अभी तक ये बच्चा जीवित नहीं हुआ है। हे भगवान, आज से हम आपके मंदिर आना छोड़ देंगे, पूजा करना छोड़ देंगे। जब आप में शक्ति ही नहीं है, लोक का वचन झूठा हो जाएगा तो आपका पूजा कौन करेगा भगवान। लोटा जो था, लोटा मंदिर में पटक दी शिष्या बहना और गुस्से के मारे तमतमाते वहां से निकल आई। जब आई तो देखती है कि बच्चा जो है, बच्चा के पास कहने आई थी कि भैया आप लोग ले जाइए, लेकिन देखती है कि बच्चा जो है, बच्चा का शरीर में हलचल हो रहा है, राजा का बेटा का शरीर में हलचल हो रहा है, हलचल हो रहा है, उसमें प्राण आ गया। सब लोग कह रहे हैं कि अरे इसका जीवन जो लगता है भगवान पलटा दिए हैं। फिर से वह शिष्या बहना मंदिर गई और मंदिर से जाकर भगवान के सामने अपने मस्तक झुका के भगवान से कहती है कि हे भगवान, आप जो हैं बहुत परीक्षा लेते हैं, आप अपने भक्त को बड़ी परीक्षा लेते हैं भक्त से। हे भगवान, उनका जीवन लौटा दीजिए अच्छे से, जैसे आप उनका शरीर में हलचल दिए हैं, बस उनका आवाजें भी दे दीजिए, उठ के बैठ जाए, अपने माता पिता के पास खुशी खुशी वो चले जाए। शिष्या बहना जब आई फिर से द्वारा तो देखती है कि ये राजकुमार राजा का बेटा उठकर बैठ गया और अपने पिता के गले में लपट कर कहता है कि पिताजी, ये भीड़ क्या चीज का है, भीड़ किस चीज का है पिताजी, सब लोग इतना भीड़ क्यों लगाए हैं? राजा साहब मुस्कुराते हुए अपने बेटा से आंखों में आंसू लेकर कहते हैं, पुत्र ऐसा कोई बात नहीं, बस सब लोग आए थे यहाँ पर। लोग कहते हैं कि अरे, कई लोग वो सवाल उठाए कि अरे ये लड़की डायन है, ये डायन है बुढ़िया की बहू, इसको इस गांव से निकाल दो, मार काट दो। आखिर क्या जानती थी जो राजा के बेटा का जिला दिया। राजा साहब अटल खड़े हो गए, लड़की के तरफ, शिष्या बहना के तरफ उंगली तक नहीं उठाने दिया और कहने लगे कि अरे मेरे होते हुए इस पे कौन उंगली उठाएगा, पुत्री आज से तुम मेरा एक बेटी हो और अपने हिस्से का बंटवारा तुम्हें कर देंगे, जितना मेरा धन संपत्ति है वो तुम्हें आधा बांट देंगे। शिष्या बहना कहती है कि पिताजी आप मेरे धर्म का पिता हैं और मैं आपका पुत्री हूं। पूरा गांव नगर में हाहाकार मच गया, लोग कितना खुशी के मारे झूम उठे। कई लोग कहने लगे बहन जी हमें भी बताइए, हम भी पूजा पाठ करेंगे, हम भी भक्ति करेंगे, हम भी भगवान के ज्ञान लेंगे, हम भी शिव गुरु के ज्ञान लेकर जाप करेंगे, उनका गुरु बनाएंगे। शिष्या बहना बोली, हे राजा साहब, आप मेरे पिता के समान हैं, मैं आपकी धर्म का पुत्री हूं और आप मेरे धर्म के पिता हैं। आपका हिस्से का मुझे बंटवारा नहीं चाहिए, बस मैं यूं ही आपके राज में रह रही हूं, बस उतना ही खुशी है। राजा साहब बोले ठीक है, हम तुम्हें कुछ नहीं देंगे। राजा साहब उस वक्त तो घर लेकर अपने बेटे को चले गए। सब लोग खुश हुए। रानी जो थी दूसरी दिन आई और सुषमा बहन को अपने गले से लगाई।
कलेजे में सटाकर कहती है कि पुत्री, जितना दिन तू झोपड़ी में रह गई उतना दिन रह गई, आज से तू इस झोपड़ी में नहीं, मेरे राजमहल के अंदर रहेगी। बेचारी शिष्या बहना बोली, नहीं रानी साहिबा, हम आपके राजमहल के अंदर नहीं रह सकते हैं। यदि आप अपना पुत्री मान ही लिए हैं तो इसी जगह पे आप मेरा घर बनवा दीजिए। भला सुषमा को कहने का देर हुआ, लेकिन राजा साहब को काम लगवाने में तनिक भी देर नहीं हुआ। राजा साहब तुरंत ईटा, बालू, सीमेंट, छड़, छड़ी, लेबर, मिस्त्री सब लगवा के ले आए और काम लगवा दिए। अब शिष्या बहना के घर का काम लग गया और घर में जब काम लग गया गुरु भैया, तो बहुत जल्दी दो से चार महीना होते होते खूब सुंदर घर बन गया। राजा साहब सोने चांदी रुपए भी इसे दिए। अब सुषमा के पास कोई गरीबी नहीं। शिष्या बहना बिल्कुल अपने जीवन में बड़ी खुश थी, मस्त मगन थी। अब तो राजा से बोली कि हे पिताजी, आप सब कुछ किए हैं तो मेरे दरवाजे पर एक शिव मंदिर भी बना दीजिए, बहुत दूर आना पड़ता है भगवान का पूजा करने के लिए। राजा साहब हंसते हंसते उसके दरवाजे पर एक मंदिर भी बनवा दिए। सुषमा जो थी घर से निकलती थी और दरवाजे पर पूजा करती थी। सुषमा के पति भी एक अच्छे सा बिजनेस कर लिए। अब धीरे धीरे समय बीतने लगा, सुषमा बहुत खुश रहने लगी। अब इसके पास कोई गरीबी नहीं। इसका ब्याह का साल दो वर्ष हुआ तो इसकी माता कहती है इसके पिता से, दो वर्ष तीन वर्ष हो गया तो कहती है कि अजी बेटी का विवाह तो कर दिए हैं, गरीब घर में कर दिए हैं, कैसे रहती है, क्या खाती है, क्या पीती है, मर गई या जीवित है, एक बार जाकर उसके हाल चाल तो देख लेते। बड़ा पूजा पाठ करती थी, कितना हूं मना करते थे लेकिन वो मानती थी नहीं। एक बार जाइए तो वो किस हाल में है। उसके पिता बड़े अमीर थे, जब अमीर थे तो वहां से आए और जब इसके घर आए तो यहाँ पर तो झोपड़ी था इसका। झोपड़ी के पास आकर लोग से पूछते हैं कि भाई यहाँ जो झोपड़ी था, झोपड़ी वाले लोग कहाँ रहने लगे, कहाँ हैं? लोग बताते हैं कि अरे झोपड़ी वाले घर लोग तो उसी घर में रह रहे हैं, वो शिव पुजारन है। अरे वो तो झोपड़ी था। अरे अरे वो झोपड़ी था, लेकिन आप नहीं जानते हैं, राजा के बेटा का जीवित कर दिया और राजा जी ने इनका घर बनवा दिए हैं। यहाँ के जो राजा थे उनका बेटा का जीवित कर दी है और वो घर बनवा दिए, बहुत सारे रुपया पैसा, सोना चांदी जेवर गहना कपड़ा सब कुछ दिए हैं। शिष्या बहना के पिता बड़े भौचक्के रह गए, आंखें फटे के फटे रह गया उसका घर देखकर। घर के अंदर दरवाजा खटखटाए, उनकी बिटिया बाहर निकली, कहती है अपने पिता को पांव छूकर अंदर ले जाकर बैठाई, चाय नाश्ता दी। उसके पिताजी कहते हैं कि बेटी तू कौन सा व्रत करती हो, कौन सा पूजा करती हो, कौन सा ज्ञान ली हो जो तुम्हें हम कितना कोशिश किए लेकिन तू नहीं मरी। तुम्हारा विवाह एक गरीब और निर्धन के घर कर दिए, लेकिन तुम्हारे पास हमसे कई दुगना ज्यादा धन हो गया। हम तुम्हारे साथ बहुत अन्याय किए लेकिन तुम्हें कुछ नहीं हुआ। आखिर कौन सा व्रत करती हो, कौन पूजा करती हो? बिटिया जो है वो कहती है, शिष्या बहना अपने पिता से कहती है कि पिताजी आप नहीं जानते, मैं एक सच्चे शिष्या हूं भगवान का, सच्चे भक्त हूं और मैं मन से भगवान का भक्ति करती हूं, मैं हृदय से भगवान का पूजा पाठ करती हूं और सोमवार व्रत करती हूं। एक सोमवार नहीं, दो सोमवार नहीं, दस सोमवार नहीं, अनेक सोमवार मैं करती हूँ। पूर्णिमा व्रत के उपवास रहती हूँ। पूर्णिमा व्रत का दिन, पूर्णिमा का दिन मैं मीठा भोजन करती हूँ। कभी नमक नहीं खाई हूँ जीवन में पूर्णिमा के दिन। यही व्रत तो मैं करती हूँ। और शिव गुरु ने तीन सूत्र जो प्रसादी के रूप में भेजे हैं, मैं तीन सूत्र को हृदय में बसा के और तीन सूत्र के पालन करती हूँ पिताजी। उसके पिता कहते हैं कि बेटी मुझसे गलती हो गया, जब से तू आई हो मेरा घर में तो लगता है कि धन संपत्ति सब छिनबिन हो गया है। बेटी एक बार अपना मैके चलो। शिष्या बहना कहती है पिताजी मैके तो जीवन भर जाते रहेंगे, एक बार क्या, जब तक जिएंगे जब तक चलेंगे। ठीक है पिताजी मैके जरूर जाएंगे। आपको मेरा शादी का तो दो वर्ष तीन वर्ष हो गया है, लेकिन आप मेरा पटफेरा तक नहीं करवाने आए मुझे विदा करके। ठीक है पिताजी, हम अपने सासू माँ से और पति देव जी से पूछ लेंगे, उन्हीं का आज्ञा अनुसार आपके साथ चलने को लिए तैयार हूं। ये बात सुनकर बेचारा वो उसके पिता जो थे बोले ठीक है बेटी। सुषमा अपने सासू माँ से पति से पूछी तो वो लोग बोले कि ठीक है, तू अपना मैके जा सकती हो। वो अपना मैके गई तो मैके में उसका माता पूछी, माता तो नहीं जानती थी कि मेरा बेटिया एक अमीर घराने में अमीर बन गई है, धनवान बन गई है। माँ पूछी कि बेटी बड़ी भक्ति करती थी, अब कैसा लगता है? बेचारी शिष्या बहना बोली, माँ भक्ति का फल मीठा होता है, पिताजी को तो पता चल ही गया है। उसके पिता बोले कि अरे पूछो मत, जाके इसका ससुराल में इसके बारे में नाम सुनो, सभी लोग इसी का नाम जापते हैं। राजा प्रसन्न होकर इसका घर द्वार बनवा दिए हैं, ये तो धनवान बन गई है। उसकी माता जो थी अपने बेटी के सामने झुककर कहती है, बेटी मुझे भी भगवान का ज्ञान दो, हमें भी बताओ क्या करती हो। शिष्या बहना अपने माता को भी ज्ञान तीन सूत्र के पालन करने को लिए बोली। उसकी माता पिता सबको ही करने लगे। धूमधाम से वो आंगन में एक दिन चर्चा करवाई। चर्चा करवा के वहां के बहुत सारे लोग तीन सूत्र का ज्ञान लिए और सबको ज्ञान शिष्या बहना दी। कुछ दिन अपना मैके में बिताई, फिर से अपना ससुराल वापस आ गई। अपने पति के साथ, अपने सासू माँ के साथ खुश रहने लगी और जीवन में उसका कोई प्रकार का कोई दुख नहीं हुआ। समय बीतते बीतते दो तीन बच्चे भी हो गए, वो भी अपने माता पिता के साथ उनके बच्चे भी खुश रहने लगे। हर प्रकार के उसे खुशी मिला। तो जो सच्चे मन से भगवान को पुकारते हैं, भगवान सचमुच में प्रकट होते हैं। किस रूप से होते हैं वो नहीं जानते, लेकिन भगवान प्रकट हो जाते हैं। तो गुरु भाई बहना, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरा वीडियो का लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर यदि नए हैं तो चैनल का सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी को दबाएं, जो कि मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए, आप मेरा वीडियो सुन सके। कमेंट बॉक्स में har har mahadev, जय शिव गुरु जरूर लिखे। har har mahadev, घर घर महादेव। प्रेम से बोले शंकर भगवान की जय।